बागेश्वर बाबा तो डरपोका है, वो देश द्रोही है वो।
उन्होंने कहा देशद्रोही, चेत जाओ, नहीं तो 2024 और 2025 दोनों तुम्हारा दिवा स्वप्न जो है धरा का धरा रह जाएगा। अगर उन्माद फैलाकर देश में जो है अमन चैन को खराब कर, माहौल खराब करने की बात जो करेगा उसको जो है भारतीय संविधान नहीं छोड़ने वाला है। शक्ति सिंह नाम का कोई इस तरह का व्यक्ति जो तुरंत जो है हम लोगों से मिलने के लिए आने की कोशिश की, उसमें जो है tejashwi yadav ने कहा कि अरे भाई उधर ही रहो, आपको नहीं बुलाना था तो पूरी तरह से रोक लगा देते। इधर बिहार में बुला भी रहे हैं और अपमानित भी करने की बात करते हैं, जेल भेज देंगे। प्रवक्ता है कि उस दरवान है, मैं इस बात को नहीं समझ पा रहा हूं। और उन्होंने कहा देशद्रोही वगैरह वगैरह, कौन कौन से शब्दों का इस्तेमाल किया। दैत्य वहां निश्चित रूप से जो है अड़ंगा लगाता है, तो दैत्य तो ये लोग हैं। अभी वो आए, अरे भाई माथा पर लाठी पड़ा नहीं और बाप बाप चिल्लाने लगे, क्या क्या मतलब है? लालू प्रसाद यादव के ही समय से एक परंपरा चली आई है, कभी जगदानंद सिंह को बैठाना, शिवानंद तिवारी जी को बैठाना, प्रभुनाथ सिंह को बैठाना। हाथी के जो दो दांत होते हैं, एक दिखाने और एक खाने के लिए, आप जो है ये नौटंकी कर रहे हैं बिहार के लोगों के साथ, बिहार के लोग, बिहार के अति पिछड़े और पिछड़ों के साथ। इस जो शक्ति का आपने नाम लिया, शक्ति सिंह यादव की शक्ति अगर रहती तो चुनाव जीत जाते। tejashwi yadav, मैं आपको भी कह दूं, आप लोगों के मन में खोट है, आप दो मुही सांप की तरह बात करने की कोशिश कर रहे हैं। और शक्ति सिंह यादव जैसे लोगों से मैं बात करूंगा, मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष बात करेंगे। आप सरकार में आ गए रहते, अगर मुकेश सहनी को आपने जो है बेइज्जती नहीं किया रहता, आप जो है आ, क्या कहते हैं जीतन राम मांझी की बेइज्जती नहीं की रहती, आपने उपेंद्र कुशवाहा की बेइज्जती नहीं की रहती।
बागेश्वर धाम वाले महाराज पंडित dhirendra shastri के बिहार आगमन से पहले सियासी पारा पूरी तरह से चढ़ चुका है। आरजेडी के नेता एक के बाद एक विरोध कर रहे हैं, अब तो देशद्रोही भी बता दिया गया है। मेरे साथ इस वक्त बातचीत करने के लिए भारतीय जन परिवार पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह राष्ट्रीय प्रवक्ता एस के सैनी साहब हैं। बाबा का आगमन हो रहा है तो फिर आरजेडी इस तरीके से विरोध कर रही है, आप लोग खुलकर समर्थन में आए हैं, तो सुरक्षा को लेकर भी कई सवाल उठ रहे हैं। तो क्या भारतीय जन परिवार पार्टी के लोग मुस्तैदी से उस कार्यक्रम में रहेंगे, क्योंकि अब पॉलिटिकली चीज़ें अब देखने को मिल रही है?
सबसे पहले तो मैं मीडिया जगत को भी प्रणाम करता हूं, क्योंकि देश का चौथा स्तंभ है, तीसरा स्तंभ है। अब रही बात बागेश्वर बाबा की, आप लोगों को इस बात की जानकारी नहीं है, शायद मीडिया तो सबसे पहले जानती है, इस बात की जानकारी होनी चाहिए भी, कि बागेश्वर धाम वाले बाबा, सबसे पहली बात तो ये कि बिहार में उनका आगमन एक आतिथ्य के रूप में हो रहा है। और लोग जहाँ तक मानते हैं, जो धार्मिक लोग हैं, अतिथि का सम्मान करना हमारा धर्म भी बनता है।
लेकिन एक चीज़ ज़रूर है इसमें, शायद मैं एनालिसिस कर रहा हूं जहां तक कि इन लोगों ने dhirendra shastri जी से मिल करके बात किया है इस देश स्तर पर कि हम जहां जहां जाएंगे, स्पेशली तौर पर बिहार में अगर आ रहे हैं तो मुझे हाईलाइट करने की व्यवस्था कौन करेगा। आप विपक्ष में तो ज़रूर बैठे हैं, लेकिन मुझे हाईलाइट करने का और मुझे पहुंच करके जो है, क्योंकि कोई भी बाबा जो होता है आज के डेट में जो है उनका इस देश में क्या है, किस तरह की स्थिति कैसी है। अब रही बात एक आगंतुक के रूप में, एक धर्म के राजगुरु के रूप में आते हैं बागेश्वर धाम वाले dhirendra shastri जी, तो उनका स्वागत करना चाहिए बिहार में। बिल्कुल आपके माननीय बिहार के माननीय मंत्री जो है श्री Tej Pratap Yadav जी का भी कई बयान हमने सुना और उन्होंने कहा देशद्रोही वगैरह वगैरह, कौन कौन से शब्दों का इस्तेमाल किया। देशद्रोही साबित करने के लिए मैं आपको बता दूं कि इसके लिए भारत का जो सबसे बड़ा जो ग्रंथ है संविधान, और संविधान में संवैधानिक व्यवस्था है कि इस तरह के उन्मादी उद्बोधन करने वाले या अगर उन्माद फैलाकर देश में जो है अमन चैन को खराब कर, माहौल खराब करने की बात जो करेगा उसको जो है भारतीय संविधान नहीं छोड़ने वाला है। लेकिन उससे पहले आचार्य dhirendra shastri को आप अपराधी, देशद्रोही साबित कर रहे हैं। हमें लगता है कि सामाजिक, या तो सामाजिक ज्ञान नहीं है और न शास्त्रिक ज्ञान है, और बिना मतलब में इस मामले को तुल दे करके जो है आप एक बार जो है बिहार में बुलाना भी चाहते हैं। जहां तक आपने देखा पत्रकार साहब की गांधी मैदान में सबसे पहले कार्यक्रम की बात हुई थी, आपको नहीं बुलाना था तो पूरी तरह से रोक लगा देते। इधर बिहार में बुला भी रहे हैं और अपमानित भी करने की बात करते हैं, जेल भेज देंगे। आप इस बात को भूल रहे हैं कि इस देश में भी सनातनी बहुत सारे लोग हैं जो सनातनी हैं और उन लोगों की आस्था पर ठेस पहुंचाने की बात कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात ये घबराहट में है लोग कि हमारा वोट बैंक जो अभी कुछ दिन पहले एक मामला दलितों को लेकर के भी आया था, एक दलित आईएएस की हत्या का, वो मामला मैं बाद में छेड़ूंगा आप अगर बात करते हैं तो। अभी dhirendra shastri की बात आपने कहा, हम स्वागत हमें करना चाहिए। आप बिहार की सरकार हैं, बाहर से कोई भी आदमी आता है, चाहे वो राजनेता हो या धर्मगुरु हो, उसका स्वागत करना चाहिए। अब बुद्ध को मानने वाले जो है गया में कई बार आए धर्मगुरु जो है, माननीय नीतीश कुमार भी जो है अच्छी तरह से स्वागत करने का काम किया। आप देख रहे हैं पंजाबी लोगों का एक यहाँ पटना के श्री साहिब में जो है ये है, जो भी कार्यक्रम होता है माननीय नीतीश कुमार पूरी तरह से जो है अपना अपनी एनर्जी जो है खपाते हैं। तो dhirendra shastri जैसे लोग जो सनातनी हैं, आपको आपके पेट में क्यों दर्द हो रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है। भाई आपको स्वागत करना चाहिए, आप ये थोथली बयानबाजी दे करके फंसते जा रहे हैं खुद भी कि dhirendra shastri आकर के अभी वो आए, अरे भाई माथा पर लाठी पड़ा नहीं और बाप बाप चिल्लाने लगे, क्या क्या मतलब है, हमको समझ में नहीं आ रहा है। ये लोग मिले हुए हैं आचार्य dhirendra shastri से, उनके मामले को हाईलाइट करके और कुछ ना कुछ उसमें जो है गुणागणित करने के फिराक में लोग लगे।
दूसरा सवाल लेते हैं, जातीय है जनगणना को लेकर भी सियासत तेज है, बयानबाजी हो रही है। पटना हाई कोर्ट ने जो झटका दिया है बिहार सरकार को, अब बात सुप्रीम कोर्ट तक की हो रही है कि सुप्रीम कोर्ट में भी जाएंगे हम लोग, चूँकि 80% सेकेंड चरण का काम हो चुका है, जल्द से जल्द काम हो जाए, आप लोग भी समर्थन करते हैं जातीय जनगणना का, तो इस बात को मानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट बिहार सरकार जाएगी, बिहार सरकार को राहत मिलेगी और फिर से जो काम बचे हैं उसको बिहार सरकार जो है वो पूरा करेगी।
देखिए, जातीय जनगणना को लेकर के मैं बता दूं, भारतीय जन परिवार पार्टी एवं माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री पृथ्वी कुमार माली ने अपने एनालिसिस के तहत उन्होंने आदेशित भी किया कि इस मुद्दे पर बात होनी चाहिए, पार्टी का स्टैंड होना चाहिए। और भारतीय जन परिवार पार्टी पूरी तरह से जनगणना के पक्ष में है। लेकिन खोट यहां बिहार की जो सरकार आंकड़ा जो पेश की, उस आंकड़े को पूरी तरह से सबसे पहले तो मैं इल्जामात के तौर पर मैं माननीय श्री नीतीश कुमार और बिहार की सरकार को कटघरे में खड़ा करता हूं कि आपने जो कागजात पेश किया उस कागजात में आपने अधूरा क्यों छोड़ा। इसका मतलब कि आपकी मानसा में खोट है, आप जातीय जनगणना केवल वोट बैंक के लिए कराना चाहते हैं और आप कराना ही नहीं चाहते। उसमें थ्री जेंडर जो है, तीसरे जो जेंडर की बात अगर होती है तो उस, उस मामले को भी, उस आंकड़े को भी आपने जो है उसमें नहीं जोड़ा। दूसरी चीज, आप अगर दलितों के साथ न्याय करना चाहते हैं, अति पिछड़ों के साथ न्याय करना चाहते हैं, पिछड़ों के साथ न्याय की बात करते हैं, आपसे मैं ये पूछना चाहता हूं कि इस बिहार में जातीय जनगणना के मुद्दे पर अभी जो कोर्ट में मामला लंबित है, जज माननीय कोर्ट पर मैं सवालिया निशान नहीं उठाता हूं, लेकिन आपसे मैं ये पूछना चाहता हूं कि जज भी फॉरवर्ड 15% वाले लोग, उन आपके विपक्षी वकील जो है जो आ, आ, है वो भी जो है फॉरवर्ड लॉबी का, आपका जो विपक्ष में फाइट करने वाला जो वकील है वो भी जो है फॉरवर्ड लॉबी का। आपको बिहार में पिछड़ा अति पिछड़ा दलित से कोई वकील आपके जो है पटना हाईकोर्ट में नहीं है। आप जो है हाथी के जो दो दांत होते हैं, एक दिखाने और एक खाने के लिए, आप जो है ये नौटंकी कर रहे हैं बिहार के लोगों के साथ, बिहार के लोग, बिहार के अति पिछड़े और पिछड़ों के साथ। भारतीय जन परिवार पार्टी और माननीय पृथ्वी कुमार से माली, डॉक्टर एस के सैनी आप पर इल्जाम लगाता कि निश्चित रूप से आपके मन में, श्री tejashwi yadav, मैं आपको भी कह दूं, आप लोगों के मन में खोट है, आप दो मुंही सांप की तरह बात करने की कोशिश कर रहे हैं, आपने जो है आंकड़ा पेश पूरी तरह से नहीं किया और बिहार के जनता के साथ विश्वासघात करने का काम आपने किया। जातीय जनगणना कराते हैं, आपको सबसे पहले माननीय कोर्ट को आग्रह पत्र जो है भेजना चाहिए कि जो भी जनगणना की बात जो हो रही है, माननीय कोर्ट में लंबित मामले पर जो कार्रवाई हो रही है, जो चर्चाएं चल रही है, उसको जो है बिहार के लोगों के साथ या पूरे देश के लोगों के साथ उसको जो है सार्वजनिक करिए। आप बिहार और बिहार के पिछड़े दलितों के साथ जो है बिना मतलब में विश्वासघात की बात करते हैं। मैं मानता हूं कि जातीय जनगणना से कौन कितने संख्या में भारी पड़ रहा है, कितनी संख्या यहां बिहार में जो है कितनी सबसे बड़े पैमाने पर जो है कितनी, किसकी कितनी संख्या है, आप उसको सापेक्ष रूप में लाभ देना नहीं चाहते हैं। केवल राजनीति में राजनैतिक षड्यंत्र, दलितों को अपमानित करने का काम, पिछड़ों को अपमानित करने का काम करते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते तो आपकी मानसा में जो है खोट नहीं आता और ये जातीय जनगणना नहीं रुकता। इसलिए आप आंकड़े को पूरी तरह से पेश करें और कम से कम वकीलों में चेंजिंग लाएं। आपका वकील माननीय जो है आपके बिहार सरकार में मंत्री भी रहे हैं पीके शाही जी। पीके शाही जी वहां जो है एक बड़े वकील के रूप में आप बिहार के पटना हाईकोर्ट में हैं और जो आंकड़ा पेश करने की बात है तो उन्होंने कागजात को नहीं देखा, उसमें किस किस तरह के कागजात पर हमको जो है जिरह करना है उन्होंने नहीं देखा। ये मानसा है, दिवालियापन खोट है। मैं डायरेक्ट रूप में इल्जाम लगाता हूं कि आप जातीय जनगणना को बाधित करने का एक सोची समझी साजिश के तहत आपने काम किया है, कराना नहीं चाहते। आपका मन, विचार, आत्मा जो है साफ नहीं है। लोगों के विचारों के साथ, लोगों के अधिकारों के साथ आप खिलवाड़ करने की कोशिश कर रहे हैं।
अधिकारियों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। बात अब आपकी गठबंधन की कर ली जाए, एनडीए में आप लोग हैं, कई जगह पर काफ़ी मजबूती से भारतीय जनता पार्टी के साथ आप लोग दिखे। आगामी चुनाव को लेकर क्या रणनीति बन रही है, क्या बातचीत हो रही है? क्योंकि अमित शाह से कई जो घटक दल हैं या फिर जो आने वाले समय में जैसे चिराग हो गए, मुकेश सहनी हो गए, उपेंद्र कुशवाहा, इन लोगों की मुलाकात हो रही है, चिराग कभी नहीं हुए। तो PrithviMali का क्या स्टैंड रहेगा, किस तरीके से वो तैयारी कर रहे हैं, किन किन लोकसभाओं पर मजबूती से हैं और बातचीत किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी से हो रही है?
देखिए, सबसे पहली बात यह है, मैं आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी के साथ भारतीय जन परिवार पार्टी पूरी चट्टानी एकता के साथ जो है जुड़ी हुई है। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्री पृथ्वी कुमार माली जी एवं भाजपा के उच्च नेताओं का जो अच्छे अच्छे पदों पे आसीन है उस पार्टी में, हमेशा हर दिन बैठ करके जो है वार्ता होते रहती है। हम भारतीय जन परिवार पार्टी पूरी तरह से जो है 40 सीटों पे अपनी जो है तैयारी शुरू कर दी है। भारतीय जन परिवार पार्टी बिहार में भाजपा के साथ भारतीय जन परिवार पार्टी जो है, भाजपा के साथ, भारतीय जनता पार्टी के साथ 40 सीटों पे अपनी तैयारी जो है खुल करके करने की कोशिश में लगी हुई है। क्योंकि आपने देखा कि इससे पहले बिना शर्त का हमने जो है कुढ़नी जिता करके दिखाया, बिना शर्त का उनकी हर सभाओं में हमारे हजारों हजार की संख्या में जो है भारतीय जन परिवार पार्टी के कार्यकर्ता जो है सम्मिलित होकर के पट्टा लेकर के कंधे पर और उनके सभाओं में जो है भीड़ दिखाने का काम किया। हम चट्टानी एकता के साथ, बाकी पार्टियां क्या करती है भारतीय जनता पार्टी के साथ, मैं इस बात पर नहीं जाऊंगा। माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री पृथ्वी कुमार माली से हम लोगों से दिल्ली में बैठ करके अक्सर जो है वार्ता होते रहती है। ये सारी बातें जो है माननीय अमित शाह जी के इशारे पर जो है माननीय गृह मंत्री यशस्वी प्रधानमंत्री जी श्री मोदी के संज्ञान में इस बात को डाल दिया गया है कि भारतीय जन परिवार पार्टी बिहार में 3 सीटों पर अपनी दावेदारी पेश कर रही है, जिसमें उधर से सहमति मिलते हुए हमको संकेत मिला, तभी हम इस बात को चिल्ला रहे हैं। और कोई भी आ, क्या कहते हैं बेटा आ, और माँ के बीच जो रिश्ता होता है, कम से कम माँ को सोचना चाहिए कि जो बेटा रोता नहीं है तो उसके माँ को भी समय समय पर जो है दूध पिलाना चाहिए। तो हम छोटे बेटे के रूप में ही हैं, हम अधिक से अधिक संख्या में बिहार में हैं, बड़े पैमाने पर जो है इस बिहार में ही नहीं पूरे देश में। आप उत्तर प्रदेश में सैनी समाज, माली मालाकार समाज, सैनी समाज के लोग हैं, आ, कितने बड़े पैमाने पर आप जाके देखिए। झारखंड में भी आप जो है, राजस्थान में भी जाकर, पूरे देश में, महाराष्ट्र में हमारे भारतीय जन परिवार पार्टी के बहुत सारे कार्यकर्ता हैं। यहाँ लगभग हम 45 से 50 लाख की संख्या में जो है बिहार में हैं। और हम आपके दाल में घी डालने डाल करके जो है दाल को सुगंधित और सु, सुव्यवस्थित तरीके से जो है खाने पर जो है आपको मजबूर करने की कोशिश करते हैं कि दाल अब सुंदर बनी हुई है। हम बिहार के 3 सीटों पर भारतीय जन परिवार पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के वार्ता के बाद बिहार में दरभंगा का सीट, बिहार में जो है झंझारपुर का सीट और बिहार में स्पेशली तौर पर बक्सर का, बक्सर संसदीय क्षेत्र में अति पिछड़ों की संख्या बहुत बड़े पैमाने पर है। अभी हमने कुछ दिन पहले किला मैदान में एक बैठक भी किया था लोगों को लेकर के, जो बड़े बड़े नेता हैं हमारे अति पिछड़े के, उन लोगों ने साफ शब्द में कहा कि आगे आने वाले समय में भारतीय जन परिवार पार्टी को अगर बक्सर LokSabha और दरभंगा LokSabha सीट अगर मिलती है तो निश्चित रूप से खुल करके सारे पार्टियों को, हर समीकरण को ध्वस्त करके जो है भारतीय जन परिवार पार्टी के बेटा को जो है सदन में भेज करके माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री श्री मोदी को, श्री नरेंद्र भाई मोदी को तीसरी बार जो है इस भारत की बागडोर उनके हाथ में देने के लिए पूरी तरह से संकल्पित है भारतीय जन परिवार पार्टी। और मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष का आदेश है कि हम बूथ स्तर पर अपनी पार्टी को ग्रास रूट पे चल करके अपनी पार्टी को हम मजबूत करें और हम इस बिहार के एक एक विधानसभा से लेकर LokSabha मीन्स कहने का मतलब कि हम एक एक वार्ड तक ग्रास रूट पे चल करके जो है 40 के 40 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को जो है जिता करके हम देने जा रहे हैं। सारा समीकरण ध्वस्त हो जाएगा। इन लोगों के दुआ सपने जो ये लोग सपना देख रहा है महागठबंधन वाले लोग, आपको मैं बता दूं पत्रकार साहब कि बिहार में जितनी भी पार्टियां अभी इनके महागठबंधन में शामिल है, ये कुनवा 2024 नजदीक आते आते पूरी तरह से बिखर करके अलग अलग हो जाएगा।
विपक्षी एकजुटता को लेकर नीतीश कुमार अलग अलग राज्यों का दौरा कर रहे हैं। नहीं तो विपक्ष तो एकजुट हो रहा है, फिर मोदी के सामने एक मजबूत विपक्ष होगा। आप हटाने की बात।
ये गैर संवैधानिक शब्द होगा। एक चीज आप बताएं, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप भी समाज के एक आईना हैं। मेढक को कभी एक तराजू पे तौलते हुए देखा गया है क्या? मेढक कभी एक तराजू पे रहा है? एक को रखिए तो दूसरा उड़ के चला जाता है, दूसरे को रखिए तो तीसरा उठ के जो है चला जाता है। और आने वाले समय में भारतीय जन परिवार पार्टी के साथ कितने लोग और कितनी पार्टियां भारतीय जनता पार्टी के साथ अलायंस में आ रही है, इस बात से हमें चिंता नहीं है। भारतीय जन परिवार पार्टी और हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष डेली बैठक होती है और वार्ता होती है, उस वार्ता में हम पूरी तरह से आश्वस्त हैं। और बिहार में भारतीय जन परिवार पार्टी भारतीय जनता पार्टी को 40 सीट देने पर आमादा है और निश्चित रूप से हम देंगे। इसके लिए आपको मैं प्रतिबद्ध हूं, हमारी पार्टी पूरी तरह से प्रतिबद्ध है कि माननीय नरेंद्र भाई मोदी को जो है यहां भेजा जाएगा। और इनका कुनवा महागठबंधन का आप आने वाले समय में देखिएगा, निश्चित रूप से जैसे ही नजदीक आएगा निश्चित रूप से जो है इनका कुनवा बिखर जाएगा। और हमारे पास कितनी ताकत है, आपने देखा कि पिछले विधानसभा चुनाव में जो है श्री tejashwi yadav को कहां कहां किन किन सीटों पर जो है हार मिली। उनके लोग बहुत सारे अंड-बंड बोलने की कोशिश करते हैं। आप जो है, मैं आपको सापेक्ष रूप में बता दूं कि जब तक आप अति पिछड़ों का सम्मान नहीं करेंगे, जब तक आप दलितों का सम्मान नहीं करेंगे, आने वाले समय में आपका 40 सीट में एक सीट भी आपके खाते में होते हुए नजर नहीं आएगा।
शक्ति यादव ने जो प्रवक्ता है उस पार्टी के, उन्होंने आपके नेता को लेकर भी कुछ बोला था, इसको लेकर भी खूब सवाल हुआ कि भाई आप अति पिछड़ों का सम्मान नहीं कर रहे हैं।
कौन शक्ति यादव की बात करते हैं? शक्ति सिंह, शक्ति तो दो आदमी का नाम मैंने इस देश में जो है, एक शक्ति कपूर जो नाड़ा लटका करके जो है भूमिका करने का एक फिल्म में मैंने देखा था शक्ति कपूर, हो सकता है उनका कोई चेला हो शक्ति कपूर। एक शक्ति सिंह यादव जो हमको लगता है आज से कुछ दिन पहले जब सरकार में श्री tejashwi yadav अभी जो है पढ़ाई कर रहे थे, उस क्रम में हम होटवार जेल में माननीय लालू प्रसाद यादव से जब मिल के आए थे तो हमने, हम चार आदमी बैठ करके जो है बिहार में माननीय लालू प्रसाद यादव जी क्या किए हैं उसके लिए हम लोग पर्चा फेंक करके लोगों को बताने का काम कि लालू प्रसाद जी को कैसे फंसाया गया, क्या क्या किया गया, इस विषय पर जो है हम लोग बात करने के लिए हम थे, tejashwi yadav थे, संजय यादव थे, नवल यादव थे, जो नवल यादव अभी दिल्ली में पत्रकारिता कर रहे हैं। उसमें एक शक्ति सिंह यादव जो अभी शायद राजद में हैं, लोग कहते हैं कि शायद प्रवक्ता बना दिया है। तो जिस समय हम लोग, हम और बैठ करके जैसे ही एरोड्रम से जो है गाड़ी रिसीव करके जो है तेजस्वी प्रसाद यादव को गाड़ी लेकर के आई, तो तेजस ये शक्ति सिंह नाम का कोई इस तरह का व्यक्ति जो तुरंत जो है हम लोगों से मिलने के लिए आने की कोशिश की, उसमें जो है tejashwi yadav ने कहा कि अरे भाई उधर ही रहो, शक्ति जी उधर ही रहो, शायद उसी शक्ति का नाम ले रहे हैं आप।
प्रवक्ता है पार्टी के।
प्रवक्ता है कि उस दरवान है, मैं इस बात को नहीं समझ पा रहा हूं। और प्रवक्ता का, प्रवक्ता की एक हैसियत होती है, शब्दों का इस्तेमाल करने की मर्यादा होनी चाहिए। संवैधानिक शब्द कैसे बोला जाता है राजनीति में, यही तो सीखने की चीज है। न संस्कार मिला, न संवैधानिक जानकारी है। हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष पृथ्वी कुमार माली को एक दैत्य की संज्ञा, दैत्य तो भाई अजब हाल है। आपने अभी बागेश्वर बाबा का की बात छेड़ा, आपने जो है जहां भी धर्म की बात होती है दैत्य वहां निश्चित रूप से जो है अड़ंगा लगाता है। तो दैत्य तो ये लोग हैं, हमारे पृथ्वी कुमार माली दैत्य हैं, हमारे पृथ्वी कुमार माली नरकासुर के संतान हैं। जानकारी नहीं है। पृथ्वी कुमार माली की पार्टी भारतीय जन परिवार पार्टी ने बिहार में पिछले विधानसभा के चुनाव में आपको जो है कुढ़नी जीता करके जो है भाजपा के खाते में, जहां से जहां कुढ़नी पे जो है आपको आ, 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 इनको जो है मैंने चेतावनी दिया था, चेतावनी के लहजे में मैंने आ, कई स्टेटमेंट में मैंने tejashwi yadav को बोला था कि आप छोटी छोटी पार्टियों को तरजीह देने का प्रयास करो, आपको किसी भी लोगों से जो है माननीय नीतीश कुमार से अलायंस की जरूरत नहीं पड़ेगी और बिहार का यशस्वी मुख्यमंत्री तुम बनोगे। लेकिन इन लोगों ने मेरी बात पर ध्यान नहीं दिया। अपने दाएं अपने बाएं लालू प्रसाद यादव के ही समय से एक परंपरा चली आई है, कभी जगतानंद सिंह को बैठाना, शिवानंद तिवारी जी को बैठाना, प्रभुनाथ सिंह को बैठाना, फलाना सिंह को बैठाना, फलाना तिवारी को बैठाना। अरे भाई दलित कहाँ गया, अति पिछड़ा कहाँ गया? आप अति पिछड़ा के बेटे के साथ जो है विश्वासघात करते हैं। आप, आप इस बात को क्यों नहीं चेतते हैं? इस जो शक्ति का आपने नाम लिया, शक्ति सिंह यादव की शक्ति अगर रहती तो चुनाव जीत जाते। महज कुछ वोटों से शक्ति सिंह यादव ने बिहार में बहुत ऐसा, हिलसा का सीट देखिए, बरबीघा का सीट देखिए, रामगढ़ का सीट देखिए, वो कितने, वो तो चुनाव हार गए थे, हम लोग जानते हैं वहां अंबिका यादव के साथ किस तरह का विश्वासघात किया गया। मटिहानी का देखिए, भोरे का चुनाव देखिए, कितने कितने पैमाने पर आप जो है सीट हारे हैं और के कितने वोटों से आप जीते हैं। आप पिछले बार में भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी कुढ़नी में हार गया था, लेकिन ताकत देखिए, भारतीय जन परिवार पार्टी एवं श्री पृथ्वी कुमार माली के लोगों का, माली समाज के लोगों का, सैनी समाज के लोगों का ताकत देखिए कि कुढ़नी में आपने कितने सीटों पर कितने वोट से जीत के आए थे। और आज जिस दिन जो है पृथ्वी कुमार माली भाजपा को समर्थन किए, आप आंखें आपकी फटी की फटी अगर नहीं रह गई हो तो आप अपने दिल पर हाथ रख के देखो कि ताकत में है कि नहीं भारतीय जन परिवार पार्टी। भारतीय जन परिवार पार्टी ने कुढ़नी में तुम्हारे आंखों के मोती को तुम्हारे आंखों से छीन लिया। आप कहां भूल रहे हैं? आप ताकत की बात करते हैं, कहते हैं कि पृथ्वी कुमार माली भटक गया है। आप जो है दलितों का, अति पिछड़ों का सम्मान की बात नहीं करते हो। अपने अगल बगल में कौन लोगों को बैठाते हो, मैं मुझे उससे लेना देना नहीं है, लेकिन कम से कम आपसे अपने दिल की बात करता है। हम आपसे परहेज कहाँ किए थे? महागठबंधन के लोगों से भारतीय जन परिवार पार्टी परहेज कहाँ किया था? आप हमको बुलाएं, आज भी हम आकर के आपके साथ वार्ता करने के लिए तैयार हैं। और शक्ति सिंह यादव जैसे लोगों से मैं बात करूंगा, मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष बात करेंगे। मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष को बात अगर करनी होगी तो माननीय लालू प्रसाद यादव हैं, माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव हैं, माननीय नीतीश कुमार हैं। महागठबंधन के लोग शीर्ष नेता अपने आप को कहते हैं, ये लोग बुलाए। अगर दलितों का, अगर अति पिछड़ों का सम्मान करते हैं तो मेरी पार्टी तो पूरी तरह से अति पिछड़ों की है। मेरा राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है माननीय पृथ्वी कुमार माली, श्री पृथ्वी कुमार माली अति पिछड़े के बेटे हैं। तो वार्ता तो करें, हम तो तैयार हैं वार्ता करने के लिए। जब आप अपमानित करते हो ऐसे लोगों को जो है चैनल पर बैठा करके जिसको संवैधानिक जानकारी नहीं है और प्रवक्ता बना देते हो, आपको पिछले बार सीएम की कुर्सी तक न पहुंचने का कारण सबसे बड़ा यही है, दूसरा नहीं है। और उठा करके नजरें देख लो कि कितने कै कै सौ से आप वोट हारे हो और भारतीय जन परिवार पार्टी के पचासों लाख मेंबर जो है अभी हो चुके हैं, अ, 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 अभी तत्कालीन मेंबर, उसके पहले पिछले मेंबर में अन्यत्र जाति समाज के लोगों से बहुत सारे बड़े पैमाने पर भारतीय जन परिवार पार्टी करोड़ों सदस्यता शुल्क मैंने सदस्यता जो है अ, अ, की शुरुआत की और सदस्य बने। और आज के डेट में इस बार के जो है हम लोगों ने इस साल जो हम लोगों ने सदस्यता ये किया है, 50 लाख सदस्यों को हम लोगों ने भारतीय जन परिवार पार्टी में तैयार किया है। आप कहां इस बात को भूल रहे हैं? 45 से 50 लाख तो केवल माली की संख्या है, आप भूल रहे हैं क्या? आपके दाल में जो है घी दे करके आपके दाल को स्वादिष्ट बनाने का काम तो भारतीय जन परिवार पार्टी करती। आज भी हम आपसे वार्ता के लिए तैयार हैं, लेकिन हम आप जहां पे अपमानित करेंगे, आप सरकार में आगे रहते, अगर मुकेश सहनी को आपने जो है बेइज्जती नहीं किया रहता, आप जो है अ, क्या कहते हैं जीतन राम मांझी की बेइज्जती नहीं की रहती, आपने उपेंद्र कुशवाहा की बेइज्जती नहीं की रहती, आप जो है माली को इस बार भी अभी अ, अ, जो है बेइज्जती करने की बात आप कर रहे हैं, तो आपके अंदर पिछड़ों को, दलितों को अपमानित करने का आपके हृदय के अंदर ये भूत सवार है। आप समानता की बात करते हैं, आप, आप समाजवाद की बात करते हैं, आपके अंदर आपके मुंह से समाजवाद की बात सुनकर के ये बेमानी लगती है। भारतीय जन परिवार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पृथ्वी कुमार माली को इस तरह के अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल करके, गैर संवैधानिक शब्दों का, ये भारतीय जन परिवार पार्टी के लोग और डॉक्टर सैनी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष की हैसियत से कहते हैं, चेत जाओ, नहीं तो 2024 और 2025 दोनों तुम्हारा दिवा स्वप्न जो है धरा का धरा रह जाएगा। इस भ्रम में मत रहो।
चलिए, शुरुआत dhirendra shastri से हुई थी, लेकिन अंत जो है वो वही जाति जनगणना और माली की पार्टी जो है वो किस प्रकार से अपने स्टैंड को क्लियर करती है। हालांकि पार्टी के वरिष्ठ नेता है जिन्होंने तमाम बातों को रखा है और सीधे तौर पर RJD को चेतावनी दी है कि अति पिछड़ों का सम्मान करना सीखिए, अगर आप नहीं करेंगे तो अतीत एक बार फिर से दोहराएगा। जो हाल 20 के चुनाव में हो गए, सीएम की कुर्सी बैठते बैठते जो है वो आप नहीं बैठ पाए, वही हाल 24 और 25 का होने वाला है। इस खबर में इतना ही, देखते रहे टॉप। नमस्कार।